Hello dear students, welcome to the EduRudram Success Classes. Dear students, मैं विमल चौधरी आज आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ। थंबनेल आपने देख ही लिया होगा डियर स्टूडेंट्स, थंबनेल में मैंने क्लियर कर ही दिया है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जिनका फर्स्ट ईयर का अभी हाल ही में रिजल्ट आया है, क्योंकि वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है, फर्स्ट सेमेस्टर का उनका रिजल्ट आया तो बीटेक का फर्स्ट टाइम उनका रिजल्ट आया, तो उनको उनका जब रिजल्ट आया तो उनको बहुत सारे डाउट्स हैं। वो सारे डाउट्स इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूँ विद प्रूफ। और मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं, अगर आप पूरा वीडियो ध्यान से देखते हैं लास्ट तक तो आपके पास शायद ही कोई डाउट बचेगा, और अगर कोई डाउट है भी तो वो जरूर क्लियर हो जाएगा। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें। डियर स्टूडेंट्स, हमारे यहाँ पर आपको डबल बेनिफिट्स हो रहे हैं, क्या कि एक तो ए के टू की तरफ से जितने भी इंपॉर्टेंट सर्कुलर आ रहे हैं या कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती हैं वो हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। साथ में बीटेक फर्स्ट ईयर के सारे सब्जेक्ट और कुछ सब्जेक्ट सेकंड ईयर के भी हमारे यहाँ पर पढ़ाए जा रहे हैं। तो चैनल जरूर विजिट करेंगे और चैनल सब्सक्राइब जरूर करेंगे, दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जैसा कि सेकंड ईयर की भी अगर मैं बात करूँ, सेकंड ईयर का भी रिजल्ट आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा, और हो सकता है सेकंड ईयर का रिजल्ट आने के बाद सेकंड ईयर के भी कुछ स्टूडेंट्स के दिमाग में कुछ डाउट आए वहाँ पर रिजल्ट को देखकर, तो वो सारे डाउट्स क्लियर होंगे। इसमें वीडियो में बस आपको लास्ट तक बने रहना है और बड़े ध्यान से देखना है, हर चीज़ को समझना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं यहाँ पर आ, कौन कौन से डाउट्स आपके क्लियर करने वाला हूँ। काफ़ी सारे डाउट्स आए हैं, जैसे Year Back को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं। डाउट्स कैसे कर रहे हैं कि मतलब स्क्रीन पे एक नंबर चल रहा है, उस नंबर पे स्टूडेंट्स हमें व्हाट्सअप के थ्रू अपने डाउट्स भेज रहे हैं, कॉल के थ्रू अपने डाउट्स पूछ रहे हैं। इवन जो वीडियोस हैं हमारी यूट्यूब पर, उन पर भी कमेंट के थ्रू वो क्या कर रहे हैं, डाउट्स पूछ रहे हैं। उन सारे डाउट्स को मैंने एक जगह ले लिया और एक ही वीडियो में अलग अलग ना जवाब देके एक ही वीडियो में मैं जवाब देने वाला हूँ बिल्कुल, और बढ़िया से समझेंगे सारी चीज़ें। बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं कि sir year back year back कितने सब्जेक्ट्स पर लगती है, कितने सब्जेक्ट में बैक आने पर Year Back लग जाती है। बेटा Year Back सब्जेक्ट में बैक आने पर डिपेंड नहीं करती। आप अगर देखेंगे तो बहुत सा हम भी बोल देते हैं कि फाइव प्लस बैक पर आपकी Year Back लग जाती है, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। तो फिर क्या सही है, विद प्रूफ दिखाऊंगा, एक टू का प्रूफ आपको पूरा देने वाला हूं। ये डिपेंड करता है आपके क्रेडिट्स पर। अब क्रेडिट्स का क्या रोल है, सारी चीजें मैं बताऊंगा आपको। अब ये Year Back जैसे लगेगी तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो आपके सीनियर होंगे, किसी की छह बैक लग गई होंगी, वो प्रमोट हो गया होगा नेक्स्ट ईयर में, और बहुत कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनकी फाइव बैक भी होंगे और वो प्रमोट नहीं हुआ। तो वो डिपेंड किस पर कर रहा है, क्रेडिट पर। ये क्रेडिट क्या होता है, कैसे होता है, सब चीजें मैं बताऊंगा। बहुत सारे स्टूडेंट के रिजल्ट में आया हैशटैग बना हुआ, ये हैशटैग क्यों आया है, क्या रीजन है इसके पीछे, ये कैसे हटेगा, क्या हमें करना होगा, absent आ रही है, क्या हमें करना है, हमने एग्जाम दिया लेकिन फिर भी absent आ रही है, क्या करना है, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। रिजल्ट इनकम्प्लीट शो कर रहा होगा दोनों ही केस में, ठीक है। तो वो रिजल्ट इनकम्प्लीट हटके कंप्लीट कैसे होगा, उसके लिए क्या प्रोसेस अप्लाई करना है, वो भी सारी चीजें देखेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स के रिजल्ट में ufm लिखा हुआ है, ufm लग गई है, आपने कुछ ना कुछ अनफेयर मीन्स किया है वहां पर, इसलिए आपकी ufm लगी है। कहीं या तो कॉन्टैक्ट नंबर आपने लिख दिया होगा कॉपी में, या कहीं आप एग्जाम हॉल में ही चीटिंग करते हुए पकड़े गए होंगे, या कुछ पकड़ा गया होगा आपके पास चीटिंग वाला मटेरियल।
तो वो कैसे, क्या इसमें अगला प्रोसेस होने वाला है वो हम डिस्कस करेंगे। साथ में बैक तो आ गई है, अब जिन बच्चों की एक दो तीन चार बैक आ गई हैं, अब वो ये चाह रहे हैं कि हमने तो बहुत अच्छा किया था लेकिन हमारी बैक आ गई तो हमें कॉपी रीचेकिंग करानी है, कॉपी मंगवानी है, कॉपी देखनी है, तो उसका क्या प्रोसेस है, कैसे कॉपी आएंगी आपके पास, कैसे कॉपी रीचेक होंगी, कितना आपको पेमेंट करना होगा, कैसे पेमेंट करना होगा, वो सारी चीज़ें आपको करानी है रीचेक या नहीं करानी, वो सारे डाउट्स मैं क्लियर करूंगा। साथ में ग्रेस मार्क्स को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में डाउट है कि कितने मार्क्स हमें मिलते हैं, कितने सब्जेक्ट्स में मिलते हैं, वो सारी चीज़ें विद प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा। साथ में carry over result के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर हम second year, third year, fourth year के स्टूडेंट हैं, हमारे फर्स्ट ईयर में हमने carry over पेपर मतलब एग्जाम दिया था, उसका रिजल्ट कब तक आएगा, या सेकंड ईयर का जब रिजल्ट आने वाला है हाल ही में तो उसका carry over का रिजल्ट कब आएगा, तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में next semester exam date. Exam date exact नहीं पता है लेकिन एक अप्रॉक्सीमेट डेट हम बता सकते हैं। नेक्स्ट सेमेस्टर एग्जाम स्ट्रेटेजी क्या करें, अब बैक आ गई है, हमारा रिजल्ट में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो गई है या हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा आ गया है, तो इन चीज़ों को साइड करेंगे और साइड करने के बाद अब हम एग्जाम स्ट्रेटेजी पे काम करते हैं कि हमारा जो अपकमिंग सेमेस्टर है, एक मंथ हमारे पास बच रहा है, इस एक महीने में हम कैसे पढ़ें, किस तरीके से पढ़ें, कैसे अच्छा पढ़ें कि कम से कम एट या एट से प्लस एस जी पी ए हमारा बन जाए, ठीक है। तो उसके लिए पूरी स्ट्रेटेजी मैं आपको बताऊंगा और इन सभी चीज़ों को करने के लिए आपको करना क्या है, पूरी स्ट्रेटेजी को फॉलो करने के लिए आपको EduRudram Success Classes नाम से एक प्ले स्टोर पर ऐप मिल जाएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक है, उसको जरूर डाउनलोड कर लें मोबाइल में और इंस्टॉल कर लें, ठीक है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं, कुछ स्किप नहीं करेंगे, पूरा वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा एक कुछ मोटिवेशनल लाइंस हैं इनको पढ़ देता हूं, जिससे आप थोड़े से मोटिवेट हो जाएं, क्योंकि यहाँ पर इस वीडियो को मैक्सिमम वही स्टूडेंट देख रहे हैं जिनके रिजल्ट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो गई है, किसी वजह से रिजल्ट रुक गया है या बैक आ गई है, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेनी है किसी भी चीज़ की, ठीक। क्या है, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। तो तुम्हें अपने सपनों में जान बनानी है, ठीक है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। बेटा आपके अंदर हौसला होना चाहिए। अगर बैक आ गई टेंशन not, tension मत लीजिए, टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा। एक मेरे स्टूडेंट, मेरे पास एक स्टूडेंट का मैसेज भी आया था, मतलब वो इतना ज़्यादा टेंशन में था कि उसने ऐसी ऐसी बातें कही जो मैं यहाँ यूट्यूब पर बोल भी नहीं सकता हूँ, ठीक है। तो बेटा अगर वो वो स्टूडेंट भी वीडियो देख रहा है तो टेंशन मत लो, आपकी कितनी भी बैक आ गई हो आप टेंशन नहीं लो। टेंशन लोगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी और नहीं लोगे तो आप बहुत अच्छा कर जाओगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आपकी बैक आ गई है तो आप किसी मतलब कहीं आपकी जॉब नहीं लगेगी, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे पास ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं, मेरे 11 साल के कैरियर में, मुझे 11 साल हो गए हैं टीचिंग करते हुए एक कॉलेज में, मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी बैक आई हैं, फर्स्ट ईयर में भी सेकंड ईयर में भी इवन बैक आई हैं और वो बहुत अच्छी अच्छी पोजीशन पे जॉब कर रहे हैं। तो टेंशन नहीं लेनी जॉब की बिल्कुल भी, बैक भी क्लियर हो जाएंगी, जॉब भी नहीं लगेगी। और आगे बैक ना आए तो इसके लिए क्या करना है वो भी मैं लास्ट में आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए एक एक टॉपिक पर हम डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन, वीडियो को ज़्यादा लेंदी ना करते हुए क्योंकि बहुत लंबा ऑलरेडी वीडियो हो चुका है। सबसे पहले हम बात करते हैं Year Back.
ठीक है। Year Back, बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन है कि सर Year Back कितने सब्जेक्ट पे लगती है, कहीं हमारी Year Back तो नहीं आ जाएगी सर, हमारी फोर बैक्स आ चुकी है, Year Back तो नहीं आ जाएंगी सर, क्या हम सेकंड सेमेस्टर छोड़ दें, गिव अप कर दें, बीटेक ही छोड़ दें क्योंकि हमारी चार बैक ऑलरेडी आ गई हैं, तीन बैक ऑलरेडी आ गई हैं, पता चला इस सेमेस्टर में दो बैक आ गई तो पांच बैक पे कहीं वाई भी ना लग जाए, छः बैक पे वाई भी ना लग जाए, Year Back ना लग जाए। ऐसा कुछ नहीं है। आइए चलिए मैं समझाता हूँ कैसे कैसे बैक लगती है और कैसे कैसे क्या होता है। आ, देखो बेटा, ये है तुम्हारा ए के टू, बिल्कुल जेन्युइन, सारी चीजें जेन्युइन बताने वाला हूँ, बिल्कुल प्रूफ के साथ ए के टू की साइट से। ए के टू की साइट पे सब कुछ अवेलेबल है, सब कुछ। बस बशर्ते हमें यह है कि हमें पता नहीं होता हमें कैसे देखनी है चीजें, कहाँ हमें ढूंढनी है, कहाँ हमें सारी चीजें मिलेंगी। मैं वो सारी चीजें बता दूंगा, आप सारी चीजें आराम से पढ़ लीजिएगा। मेन मेन मैं भी यहाँ पर बता दूंगा। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ आपके सिलेबस की, तो अकेडमिक में हम जाएंगे तो अकेडमिक में सिलेबस होता है। सिलेबस मैं इसलिए ओपन कर रहा हूँ जिससे मैं आपका फर्स्ट ईयर का जो क्रेडिट वाला सिस्टम होता है वो क्रेडिट वाला सिस्टम आपको मैं यहाँ पर दिखा सकूँ। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, चलिए तो थोड़ा सा वेट करेंगे, नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है। जैसे ही फर्स्ट सिलेबस, अब आपका जो सिलेबस है अपडेटेड वो 2022-23 में मिलेगा, जो फर्स्ट ईयर का सिलेबस है। फर्स्ट ईयर का ही सिलेबस मैं खोल लेता हूँ, BTech first year common to all branches, agriculture को छोड़ के, ठीक है। जैसे मैंने इसको ओपन किया तो जब आप इस सिलेबस को ओपन करेंगे तो इस सिलेबस में आप देखेंगे जैसे ये सेमेस्टर वाइज दोनों सेमेस्टर यहाँ पर आपको विजिबल होंगे। तो आप यहाँ पर बहुत अच्छे से देख रहे होंगे जो आपका सिलेबस है, स्टार्टिंग में सिलेबस में आपके क्या होता है, इवोल्यूशन स्कीम होती है, मतलब पूरे सब्जेक्ट यहाँ पर दिए होते हैं। ये जैसे आपने सब्जेक्ट पढ़े यहाँ पर, ये पूरे सब्जेक्ट कोड है, यहाँ पर नाइन सब्जेक्ट्स टोटल होते हैं आपके। नाइन में से आपको फाइव पढ़ने होते हैं, जिसमें से मैथ कॉमन रहता है। मैथ मैथ फर्स्ट फर्स्ट सेमेस्टर में होता है और मैथ सेकंड जो है यहाँ पर ये सेकंड सेमेस्टर में आ गया मैथ सेकंड। बाकी सब्जेक्ट सेम है सारे और क्रेडिट भी सेम है सभी के, और लैब वगैरह सब कुछ इसी में है, ठीक है। अब देखिए इसमें होता है टाइप, टाइप ये सब्जेक्ट नेम हो गया यहाँ पर, ये होता है टाइप। सिलेबस को अपने देखना सीखिए, इसी से सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं, इसी से 90% चीजें यहीं पर क्लियर हो जाएंगी आपकी। क्या है देखिए, अभी मैं आपको दिखाता हूँ क्या है इसमें, ठीक है। देखो यहाँ पर ये आपके सब्जेक्ट नेम हो गए, यहाँ पर टाइप हो गया, टाइप मतलब टी, टी मतलब थ्योरी और पी, पी मतलब प्रैक्टिकल। उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पर कैटेगरी हो गई, कैटेगरी में बेसिक सब्जेक्ट्स हो गए हमारे, या इस तरह के सब्जेक्ट जो भी सब्जेक्ट होते हैं हमारे, और एक्सट्रीम के सब्जेक्ट्स हो गए हमारे। और इसके बाद हमारे क्या होगा, पीरियड। पीरियड में क्या होता है, पीरियड में होता है हमारा कितने लेक्चर्स चलेंगे, ये हमारा जो टाइम टेबल बनता है उसके लिए होता है कितने लेक्चर्स इसमें होने चाहिए मिनिमम, कितने ट्यूटोरियल होने चाहिए, कितने प्रैक्टिकल होने चाहिए। तो थ्योरी में प्रैक्टिकल जीरो है और प्रैक्टिकल में तीन तीन प्रैक्टिकल यानी कि तीन तीन घंटे आवर्स होते हैं। फिर उसके बाद सेशनल कंपोनेंट से, सेशनल कंपोनेंट में सीटी हो गए, क्लास टेस्ट के ट्वेंटी मार्क्स हो गए, और टीए मतलब जो आपका अपना असेसमेंट होता है, जैसे असाइनमेंट दे रहे हैं, अटेंडेंस के हो गए, इस तरह के जो भी हैं टोटल ये टेन मार्क्स। टोटल मार्क्स कितने हो गए, C A plus T A T A मिलके जो सेशनल बने हमारे टोटल वो कितने के बने, थर्टी मार्क्स के। तो थर्टी मार्क्स का जैसे अगर मैं बात करूँ फिजिक्स या केमिस्ट्री तो थर्टी मार्क्स का आपका सेशनल और सेवेंटी मार्क्स का आपका क्या हो गया एक्सटर्नल प्रैक्टिकल जो आप देखे आए हैं, ठीक है। इसके बाद ये टोटल मिलके बनता है दोनों सेशनल और एंड सेमेस्टर यानी कि एक्सटर्नल मिलके हंड्रेड मार्क्स का। हंड्रेड मार्क्स में से टोटल आपके फाइनल मार्क्स बनते हैं और ये होते हैं तुम्हारे क्रेडिट जिनका इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये होते हैं इंपॉर्टेंट किसमें, वाईबी में। इन्हें कोई ध्यान नहीं देता, छोड़ देता है, लेकिन वाईबी में ही इनका इंपॉर्टेंट रोल है। अब देखो जो मेन सब्जेक्ट्स हैं हमारे, जैसे फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया और मैथ हो गया, कुछ का फिजिक्स होगा, कुछ का केमिस्ट्री और मैथ सबका होगा। इन दोनों के कितने क्रेडिट है, फोर फोर क्रेडिट है, ठीक है। दूसरा अगर मैं बोलूं fundamentals of electrical electronics, PPS, mechanical, environment and soft skills, इन सबके कितने हैं, थ्री थ्री हमारे कितने क्रेडिट हैं। देन जितने भी लैब्स हैं हमारी, इन तीनों लैब्स की अगर मैं बात करूं, ग्राफिक्स की अगर लैब छोड़ दें या वर्कशॉप अगर छोड़ दें तो इन तीन जो लैब है, इन तीनों लैब के कितने क्रेडिट हैं, वन वन क्रेडिट हैं। और जो ग्राफिक्स की लैब होती है हमारी एक सेमेस्टर में या एक सेमेस्टर में वर्कशॉप होती है, उसके क्रेडिट कितने हैं, टू हैं। तो ये टोटल क्रेडिट कितने बन रहे हैं, ये टोटल क्रेडिट एक सेमेस्टर में बन मिलके बनना है बाईस क्रेडिट। एक सेमेस्टर में आपके टोटल बाईस क्रेडिट होते हैं, ठीक है। ऐसी जब हम बात करेंगे आगे, ऐसी हम बात करेंगे जब आगे, अब मैं बात करूं सेकंड सेमेस्टर की, अगर मैं बात करूं सेकंड सेमेस्टर की, देखो यहाँ पर लिखा हुआ अभी टोटल मार्क्स 900, 900 में से आपका रिजल्ट आया, टोटल क्रेडिट हमारे कितने हैं, 22 क्रेडिट हैं, ठीक है। ऐसी मैं बात करूं सेकंड सेमेस्टर में, तो सेकंड सेमेस्टर में भी क्या है हमारा, ठीक है, यहाँ पर देखो इसमें जो है ना सेकंड सेमेस्टर में 900 हो गए सब्जेक्ट फिर जितने भी थ्योरी और सबके क्रेडिट हो गए 22, तो क्रेडिट नहीं। लेकिन सेकंड सेमेस्टर में एक और ऐड हुआ है आपका, और वो क्या है इस बार मतलब सेकंड सेमेस्टर में चलेगा आपका स्पोर्ट्स एंड योगा और एनएसएस के नाम से, और वो कितने का है, हंड्रेड मार्क्स का है, वो भी कंपलसरी है हंड्रेड मार्क्स का। तो इसलिए नाइन हंड्रेड प्लस हंड्रेड यानी कि हंड्रेड पर स्टार इसलिए बना हुआ है कंपलसरी क्वालिफाइंग ऑडिट कोर्स, मतलब यह है कि ये हंड्रेड का कंपलसरी है आपका, ये स्पोर्ट्स एंड योगा का लेक्चर चलेगा या चल रहा होगा आपका जो भी है। आ, इसमें थ्री लेक्चर्स इन्होंने दिए हुए हैं, थ्री प्रैक्टिकल्स इन्होंने बल्कि दिए हुए हैं, तो ये चला होगा तो हंड्रेड में इसमें अलग से पास होना जरूरी है, ये ऑडिट तुम्हारा क्लियर होना जरूरी है, वरना आपका रिजल्ट जो है वो पेंडिंग रहेगा, रिजल्ट क्लियर नहीं माना जाएगा फर्स्ट ईयर, इस सेमेस्टर के बाद जब रिजल्ट आएगा क्लियर। तो बाईस क्रेडिट आपके हो जाते हैं टोटल, इसका कोई क्रेडिट नहीं है, लेकिन लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है कंपलसरी क्वालिफाइंग ऑडिट कोर्स, यानी कि इस कोर्स को जो स्पोर्ट्स एंड योगा है ये कंपलसरी क्वालिफाई होना जरूरी है, कंपलसरी है। अब टोटल आपके कितने हो गए, 22 इसमें हो गए क्रेडिट, किसमें सेकंड सेमेस्टर में, और 22 किसमें हो गया, फर्स्ट सेमेस्टर में हो गया। क्लियर, बात समझ में आ गई। टोटल हो गए आपके पास 44 क्रेडिट। अब Year Back लगने का या ना लगने का क्राइटेरिया सिंपल सा ये है, मैं अभी ऑरली बता रहा हूं फिर दिखा भी रहा हूं क्या, कि दो सेमेस्टर आपके होते हैं एक ईयर में, दो सेमेस्टर होते हैं। Year Back कब लगेगी, जब दोनों सेमेस्टर का रिजल्ट आ जाएगा। दो सेमेस्टर होते हैं, दोनों सेमेस्टर में अलग अलग क्रेडिट हैं, एक में बाईस है दूसरे में भी बाईस है, यहाँ तो दोनों सेम है। लेकिन पहले क्या होता था या आगे क्या हो सकता है कि किसी एक सेमेस्टर में क्रेडिट कम हो, जैसे मान लो एक में सेवनटीन क्रेडिट है और एक में एटीन क्रेडिट है, इस तरह से भी क्रेडिट वेरी कर जाते हैं। तो दोनों सेमेस्टर में जिस सेमेस्टर में मिनिमम मतलब मिनिमम क्रेडिट है, यानी कि जिसमें कम क्रेडिट है, उतने क्रेडिट तुम्हें चाहिएंगे, बस आपकी Year Back नहीं लगेगी। समझ में आया कुछ थोड़ा थोड़ा? नहीं आया, मैं बताता हूँ। जैसे देखो यहाँ पर टोटल चवालीस क्रेडिट है, टोटल ईयर के चवालीस क्रेडिट हो गए, लेकिन दोनों सेमेस्टर में कितने कितने, एक में बाईस है और दूसरे में भी बाईस है। तो आपको Year Back बचाने के लिए करना क्या है, बाईस क्रेडिट चाहिए बस। अगर आपके पास बाईस क्रेडिट आ जाते हैं तो आपकी Year Back नहीं लगेगी, चाहे बैक कितनी भी हो। अब चाहे वो उसमें प्रैक्टिकल हो, चाहे वो आपका उसमें थ्योरी हो, प्रैक्टिकल में भी बैक लग जाती है, तो प्रैक्टिकल में बैक लगी तो भी कोई इशू नहीं है, थ्योरी में लगी है तो भी कोई इशू नहीं है। मान लो आपकी पांच बैक लग गई, प्रैक्टिकल में लग गई, तीन एक में लग गई, तीन एक में लग गई, छह बैक प्रैक्टिकल में, छह के छह प्रैक्टिकल में बैक लग गई, तो क्रेडिट कितने हुए, एक एक क्रेडिट है तो छह क्रेडिट हो गए, छह ही तो क्रेडिट कम हुए चवालीस में से, थ्योरी तो सब क्लियर कर रखे, तो आपकी Year Back नहीं लगेगी। अब जैसे इसमें देखो यहाँ पर ये है, मैं बताऊँ आपको अभी एक चीज़ और बताता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा क्या है, देखो यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसको डाउन कर लेता हूँ, यहाँ पर क्रेडिट यहाँ पर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इसमें फोर क्रेडिट है, इसमें फोर क्रेडिट है। अगर आपके ये मेन सब्जेक्ट जो है इनमें फोर फोर, यानी कि इन दोनों में बैक लग गई, मैथ में और फिजिक्स या केमिस्ट्री में से जो भी आपने पढ़ा है, तो आपके कितने क्रेडिट गए, बाईस में से आठ क्रेडिट चले गए एक सेमेस्टर में, कम हो गए, बाकी आप क्लियर हो गए तो आपको क्रेडिट मिल गए। क्लियर चाहे बिल्कुल बाउंड्री पे क्लियर हो, क्रेडिट फिर पूरा ही मिलेगा, ऐसे नहीं कि क्रेडिट कम मिलेंगे। यानी कि जैसे अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करूं, इलेक्ट्रॉनिक्स में सत्तर है, सत्तर में से मैं पता है इक्कीस में पास होते हैं, इक्कीस नंबर आ गए तो क्रेडिट हमें तीन ही मिलेंगे पूरे पूरे, क्लियर। तो ऐसा नहीं है कि क्रेडिट भी उसके हिसाब से कम हो जाएंगे, नहीं, जो सब्जेक्ट क्लियर उतने ही क्रेडिट हमें पूरे पूरे मिलने वाले हैं। तो अब ये क्रेडिट हमें मिल गए, तो यहाँ पे देखो हमने ये दो सब्जेक्ट यहाँ पर लिए, एट क्रेडिट यहाँ पर कम हो गए, दो सब्जेक्ट हमारे उसमें लग गए फर्स्ट सेमेस्टर में, वही फिर से मैथ फिजिक्स में से वो फिजिक्स केमिस्ट्री में से कोई सा एक सा और मैथ में मैथ फर्स्ट, तो एट क्रेडिट वहाँ पर हो गए, सिक्सटीन क्रेडिट चार सब्जेक्ट में चले गए यहाँ पर, सिक्सटीन क्रेडिट चार सब्जेक्ट में चले गए हमारे। और क्या हुआ, एक दो बैक इन वाले सब्जेक्ट में लग गई, थ्री थ्री वाले क्रेडिट में, जैसे ही बाईस से कम आपका क्रेडिट हुआ तो आपका क्या हो गया, Year Back लग जाएगी, बाईस से डाउन जाते हैं, अगर इक्कीस क्रेडिट भी रह गया तो आपकी वाई भी लग जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर वहीं पर आप, अगर मैं देखो सीधी सीधी सी बात है कि अगर तुम्हारे ये क्या बोलते हैं इनको, तीन सब्जेक्ट अगर चार चार क्रेडिट वाले में बैक लग रही है तो बारह क्रेडिट जा रहे हैं, और वहीं पर अगर तीन तीन क्रेडिट वाले तीन सब्जेक्ट में बैक लग रही है तो नौ ही क्रेडिट जा रहे हैं, फिर भी तीन क्रेडिट पूरे बच रहे हैं। तो इसलिए हो जाता है कि कभी छह बैक वाला प्रमोट हो जाता है और चार बैक वाला वो सॉरी पांच बैक वाला वाई भी हो जाता है, ठीक है। पांच बैक पे हालांकि वाई भी वाई भी होगी नहीं, क्योंकि कितने होंगे चार, अगर मैक्सिमम भी होते हैं तो चार चार आठ और आठ दूनी सोलह और सोलह तीन उन्नीस ही होंगे, ठीक है। तो मिनिमम फाइव प्लस पे लगेगी, मिनिमम फाइव प्लस से तो कम पे लगनी नहीं। अगर हाईएस्ट क्रेडिट वाले आपके बैक लग गई चारों और एक लो क्रेडिट वाला तो पांच बैक हो गए तो वाई भी नहीं, उसके बाद जैसे छठी बैक लगी तो क्रेडिट लग जाएगा। लेकिन छह बैक अगर वही वाली हैं, तीन तीन क्रेडिट वाली, तो नौ दूनी अट्ठारह क्रेडिट हो रहे हैं तो भी नहीं लगेगी और वो पहुंच जाएगा। तो दो स्टूडेंट सेम छह बैक वाले, दो स्टूडेंट छह छह बैक वाले, एक प्रमोट हो जाएगा, एक नहीं होगा। डिपेंड किस पे करेगा, क्रेडिट पे। I think आपको ये समझ में आ गई होगी बात। अब इसका चलिए मैं प्रूफ दिखा देता हूँ, ये चीज मैंने समझा दी। अब चलिए इसका मैं आपको थोड़ा सा प्रूफ भी दिखाता हूँ। एक सेकेंड, मैं विद प्रूफ लेके आया हूं ताकि कोई स्टूडेंट ये ना कहे कि सर ये तो ऐसे तो नहीं है और ऐसे है और वैसे नहीं है। अब आपको करना क्या है इसमें, करना ये है कि आप, मैं अब एक फाइल खोल के दिखाऊंगा, उस फाइल को पढ़ लीजिएगा जब आराम से टाइम हो तुम्हारे पास। जब आराम से टाइम होगा उस टाइम पर आराम से पढ़ लीजिएगा, ऐसा नहीं कि मैं अभी पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि मेन मेन चीज़ तो मैं अभी यहीं पर बताने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन वो आपको पता होनी चाहिए सारी चीज़ें। जब आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर जाएंगे एकेडमिक में, जब आप एकेडमिक में जाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, जैसे एकेडमी ओपन करेंगे, एकेडमिक में आप जाएंगे तो एकेडमिक में जाने के बाद आप क्या देखेंगे, सबसे पहला ऑप्शन होता है प्रोग्राम। जैसे ही प्रोग्राम पर क्लिक करेंगे तो आपके प्रोग्राम आ जाएंगे बैचलर्स, मास्टर्स एंड डॉक्टर, ठीक है। अब इसमें बैचलर पे जाएंगे, बैचलर पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आएगा एक ऑर्डिनेंस। ये होता है एकेटीयू का ऑर्डिनेंस। इसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो आपको पता होने चाहिए, पढ़ने चाहिए आपको, ताकि आपको फिर किसी से पूछने की जरूरत ना पड़े, आई मतलब अपने टीचर से भी आपको जरूरत ना पड़े पूछने की सर मेरे कितने पे वाइब लगेगी या क्या है। करना क्या है, ऑर्डिनेंस पे जाना है और इस ऑर्डिनेंस को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो एक पीडीएफ आपके पास ओपन होगी, ठीक है। इस तरह का एक ओपन होगा पहले फोल्डर। अब देखो यहाँ पर ऑर्डिनेंस इफेक्टिव फ्रॉम सेशन 2019-20, ये लेटेस्ट है, लेकिन इसमें बीटेक नहीं है। तो फिर हमारा बीटेक कहाँ है, बीटेक यहाँ पर है। सेकंड वाला ऑप्शन है ऑर्डिनेंस इफेक्टिव फ्रॉम सेशन 2018-19 रिवाइज्ड। 18-19 के बाद अभी तक कोई ऑर्डिनेंस नहीं आया, तो जो रूल्स एंड रेगुलेशंस चल रहे हैं बीटेक में वो ये वाले चल रहे हैं। तो ये कैसे आएंगे, इस पर क्लिक करा तो एक पीडीएफ फाइल आपके सामने फिर से खुल जाएगी। मैं वहां पर बता देता हूं कि Year Back और ग्रेस वाला भी इसी में मिल जाएगा आपको। जो ग्रेस वाले स्टूडेंट थे, ग्रेस वाले भी मैं आपको बता दूं, ग्रेस वाला भी मैं साथ में लेके चलूंगा। हाँ ये वाला देखो, मैंने ये वाला अभी आपको क्लियर करा है, ये वाला डाउट क्लियर करा है, ये मैं अभी बताऊंगा absent ufm वगैरह और रीचेकिंग वाला, और ये वाला जो है ये ये ग्रेस वाला भी मैं लेके चला हूँ। ग्रेस मैक्सिमम टेन मार्क्स की मिल सकती है, यहीं पर मैंने बता दिया according to AKTU ordinance, latest ordinance, आपको टेन मार्क्स की ग्रेस मिल सकती है मैक्सिमम। लेकिन ग्रेस लेना बेटर है या carry over देना बेटर है, इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे अभी, ठीक है। चलिए ये तो मैंने बता दिया टेन मार्क्स की ग्रेस मिल सकती है किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में। तो इस तरह की जब आपकी पीडीएफ खुलेगी, ओपन होगी, तो आप करेंगे क्या, इसको थोड़ा सा जूम कर लिया, जैसे इस तरह की एक पीडीएफ खुल जाएगी, ये आपका इक्कीस पेज का ऑर्डिनेंस एकेटीयू का जो रिवाइज्ड है बीटेक के लिए 2018-19, इसके बाद नहीं आया तो लेटेस्ट यही है, 24 चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऑर्डिनेंस ये वाला ही काम कर रहा है अभी। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें आप पढ़ लेना इसको आराम से बैठ के, इसमें तुम्हें सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि वाई जी पी ए क्या होता है, यानी कि ईयरली ग्रेड पॉइंट एवरेज क्या होता है, सी जी पी ए क्या होता है मतलब कम्युलेटिव ग्रेड पॉइंट एवरेज क्या होता है, एस जी पी ए मतलब सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट एवरेज क्या होता है, फर्स्ट अटेम्प्ट क्या होता है, सब चीज़ें आप इसमें सारी चीज़ें सीख जाएंगे, सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जब आप इसको पढ़ेंगे ध्यान से, ठीक है। एडमिशन का पूरा प्रोसेस यहाँ पर, एडमिशन किस बेसिस पर कैसे लिया जाएगा फर्स्ट ईयर में, के टू में, बीटेक में, वो सारी चीज़ें हैं, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए एडमिशन के लिए, वो भी इसमें मेंशन है, सब चीज़ें मेंशन है इसमें। अटेंडेंस कितनी कंपलसरी है, 75% या 15% या क्या रिलैक्सेशन है अटेंडेंस को लेकर, वो सारी है। लेकिन मैं अपने मेन टॉपिक पे जा रहा हूँ, ड्यूरेशन ऑफ कोर्सेज, यानी कि कितने टाइम का आपका ड्यूरेशन का आपका कोर्स होगा और कितने ड्यूरेशन का सेमेस्टर होगा, कितने टाइम बाद आपके एग्जाम हो जाएंगे, वो सारी चीज़ें इसी में मेंशन है। करिकुलम आपका यहाँ पर आ जाएगा पूरा। चेंज ऑफ ब्रांच यानी कि ब्रांच को चेंज करने का क्या रूल है वो भी यहाँ पर मेंशन है। आपके पास पूरी अथॉरिटी है, आप कैसे ब्रांच चेंज कर सकते हैं इन रूल्स को, या जो इन रूल्स एंड रेगुलेशन रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं तो आप, ठीक है। ये क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए लेकिन ब्रांच को चेंज करने का। Change of college, even A K two का कॉलेज जो है ना उसको भी आप क्या कर सकते हैं, चेंज नहीं कर सकते। सॉरी, इसमें साफ साफ लिखा change of college shall not be permitted, साफ साफ है। तो यानी कि आप कॉलेज तो चेंज नहीं कर सकते, ब्रांच का आप पढ़ लीजिएगा। ये मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा यहाँ पर क्योंकि हमें वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा, मैं ज़्यादा लेंथी नहीं करना चाह रहा, डाउट्स क्लियर हो जाएं आपके सारे, बस मैं ये चाहता हूँ। एग्जामिनेशन आते हैं अब यहाँ से, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन हमारे सेशनल होंगे, सीटी होंगे, पीयूटी होंगे, वो कराएंगे कॉलेज, इतना असेसमेंट होगा, असाइनमेंट्स होंगे वो कराएंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पर। फिर एंड सेमेस्टर एग्जाम होंगे, वो सारे डिस्कशन यहाँ पर हो गया। इसके बाद जब आगे चलेंगे तो एलिजिबिलिटी ऑफ पासिंग यहाँ पर बंद, ये चीज़ है आपका, ये डाउट्स हैं आपके, ये हैं क्वेश्चंस आपके यहाँ से। तो चलिए देखते हैं वन बाय वन। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, जो ग्रेड आती है, ग्रेड ए से लेकर आपकी, या बल्कि ए प्लस से लेकर आपकी कहां तक ग्रेड आती है, ई तक आती है, यहां तक के स्टूडेंट जो है वो पास है, A plus, A B C D E. उसके बाद जो एफ ग्रेड आती है वो स्टूडेंट्स क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे। ये तो आपका ग्रेड सिस्टम है, यहाँ पर साफ साफ क्लियरली मेंशन है, ठीक है। ये वाली ग्रेड आने के लिए कितने मार्क्स चाहिए, ये वाली ग्रेड आने के लिए चाहिए थर्टी परसेंट मार्क्स, ठीक है। इसमें एक चीज और समझ लीजिएगा, देखिएगा आपको क्या है, आपकी बाई चांस कॉलेज में प्रैक्टिकल में बैक लगा दी गई है, किसी कारणवश आपने कुछ शरारत करी या कुछ पनिशमेंट के तौर पर आपकी बैक लगी है, या आप किसी वजह से कुछ मार्क्स कम दे दिए, जैसे बहुत से स्टूडेंट्स के कमेंट भी आए थे कि एटीन मार्क्स है, फिफ्टीन मार्क्स हैं। तो आपको करना क्या है, आपको थ्योरी जो एंड सेमेस्टर एग्जाम होते हैं उनमें इतने मार्क्स लाने हैं कि दोनों को मिला के, क्योंकि पास आप जब ही होंगे ए प्लस से लेके ई तक आपको जब ही मिलेगी। क्या इंडिविजुअल की बात करूं तो दोनों में थर्टी थर्टी सॉरी थर्टी परसेंट आपको थ्योरी में और फिफ्टी परसेंट आपको प्रैक्टिकल में मार्क्स चाहिए चाहिए। सबसे पहला पॉइंट समझ में आया क्या बताया मैंने। इंडिविजुअल की अगर बात करूं जो थ्योरी सब्जेक्ट है, जैसे फिजिक्स का हो गया, फिजिक्स में थर्टी परसेंट मार्क्स चाहिए चाहिए, सेवेंटी में से ट्वेंटी वन चाहिए ही चाहिए।
प्रैक्टिकल की बात करूँ फिजिक्स की तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए चाहिए। फिफ्टी परसेंट मतलब थर्टी परसेंट का आपका फिफ्टी परसेंट फिफ्टी मार्क्स का आपका एक्सटर्नल होता है आई थिंक, ठीक है, फिफ्टी परसेंट का होता है तो उसमें से फिफ्टी मार्क्स का होता है तो ट्वेंटी फाइव चाहिए चाहिए। क्लियर होगी दोनों चीज़ें। लेकिन एक चीज़ और है, होना क्या है कि दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स जरूरी हैं, मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स आपके जरूरी हैं। यहाँ पर ये वाली लाइन सीधा सीधा ये पॉइंट क्लियर कर रही है। क्या इसमें तो ग्रेड बताई है कि ए प्लस से ई तक मिलती है, एफ ग्रेड फेल वालों के लिए होती है। इसमें बताया for a pass in a theory subject a student shall secure minimum thirty percent of maximum marks prescribed by the university in the end semester examination and 40% of aggregate marks in the subject including sessional marks, uh, sessional marks that is minimum passing grade is E. Minimum passing grade तो E है, मतलब ओवरऑल जो चाहिए ना आपको कितना चाहिए, 40% मार्क्स चाहिए दोनों मिलकर। अगर मान लो प्रैक्टिकल में कम है किसी वजह से, थ्योरी में ज़्यादा लिया, दोनों को मिलकर 40% बन रहे हैं ना, तो आपकी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में बैक नहीं लगेगी। क्लियर। इसमें लिखा हुआ अभी आगे for a pass in practical internship project viva voce examination a student shall secure a minimum 50% of maximum marks, यानी कि प्रैक्टिकल में आपको 50% सिक्योर करने हैं। लेकिन अगर मैं वहीं पर बात करूं इंटरनल और एक्सटर्नल मिलकर, इंटरनल और एक्सटर्नल की अगर मैं बात करूं, रिलेवेंट सब्जेक्ट का जो भी है हमारा, उसका इंटरनल और एक्सटर्नल मिलकर जो है वो कितना होना चाहिए, 40% एग्रीगेट होना चाहिए। मतलब क्या है, इंटरनल बैक बचानी है तो एक्सटर्नल में इतने लाने हैं कि दोनों मिलकर, इंटरनल और एक्सटर्नल मिलकर क्या हो जाए आपके 40% बन जाए वहां पर। तो ये तो पास होने के लिए हो गया, ठीक है, अपनी ई ग्रेड बच्चे ई ग्रेड तक सिक्योर करने के लिए। अब मैं चलता हूँ थ्योरी प्रैक्टिकल। चलिए अब मेन पॉइंट आता है आपका Year Back वाले पर, मैं पॉइंट पर डिस्कस कर लेता हूँ। ये पढ़ लेना आप, ये सारी चीज़ें दी हुई डिटेल में पढ़ लेंगे ना, एग्जामिनेशन वाला पार्ट तो आप पढ़ ही लेना। अब आता है ये आपका मेन, देखो यहाँ पर विद एग्जाम्पल इन्होंने भी समझाया हुआ है और मैं ये एग्जाम्पल इनके क्लियर करने वाला हूँ Year Back के लिए। क्या एलिजिबिलिटी फॉर प्रमोशन, सॉरी हाँ प्रमोशन यानी कि प्रमोट होना किसमें, जैसे फर्स्ट ईयर में है तो सेकंड ईयर में। तो ये कह रहे हैं सीधा सीधा इन्होंने ये कहा है कि एग्जाम्पल ही ले लेता हूं मैं। इसमें इन्होंने लिखा for promotion from even semester, यानी कि सेकंड सेमेस्टर होगा उसके बाद ही तो आप ऑड में पहुंचोगे, यानी कि कोई सा भी इवन सेमेस्टर हो, सेकंड हो तो उसके बाद सेकंड ईयर में पहुंचोगे, फोर्थ हो तो थर्ड ईयर में पहुंचोगे, सिक्स्थ हो तो फिर फोर्थ ईयर में पहुंचोगे। तो इवन सेमेस्टर के बाद प्रमोट होने के लिए आपको करना क्या है, यानी कि नेक्स्ट एकेडमिक ईयर में प्रमोट होने के लिए the student has secured either of the semester of an academic year is fully cleared. या तो आप अपने सेमेस्टर को फुल्ली क्लियर कर लो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सारे सब्जेक्ट क्लियर कर लो, या और earn the credit greater than, या तो और फिर क्या करो क्रेडिट अर्न करो कितने, या तो ग्रेटर देन होने चाहिए किससे, या इक्वल होने चाहिए minimum credit of either the semester of, यानी कि जो भी दो सेमेस्टर है उनमें से जिसमें कम सेमेस्टर, मतलब जिस सेमेस्टर में क्रेडिट कम है, मान लो एक में सेवनटीन है एक में एटीन है, तो सेवनटीन आपको चाहिए मिनिमम, बस सेवनटीन आपने ले लिया ना तो आप प्रमोट हो जाएंगे। सीधा सीधा ये कहा। एग्जाम्पल इन्होंने जो बताया देखिए मैं बताता हूँ क्या है।
इन्होंने तो सीधा सीधा एग्जाम्पल ये लिया है कि एक स्टूडेंट ने फर्स्ट ईयर में अर्न करे दस क्रेडिट, फर्स्ट ईयर में दस क्रेडिट अर्न करें, ठीक है, किसमें, फर्स्ट सेमेस्टर में, और एट क्रेडिट अर्न करे उसने सेकंड सेमेस्टर में, यानी कि बस वो दस ही क्रेडिट ला पाया किसमें, फर्स्ट सेमेस्टर में, और आठ क्रेडिट ला पाया किसमें, सेकंड सेमेस्टर में। लेकिन उसका जो टोटल क्रेडिट है पूरे फर्स्ट ईयर के जो उसके क्रेडिट है वो कितने, मान लो 17.5 फर्स्ट सेमेस्टर में है और सेकंड ईयर में, सेकंड सेमेस्टर में कितना है, 20.5। मतलब कहने का सीधा सीधा आपके तो बाईस बाईस है, ये दोनों चीजें जो है ना, ये वाली, ये तो आपके कितनी है, ट्वेंटी ट्वेंटी है, फर्स्ट सेमेस्टर में भी टोटल ट्वेंटी है और सेकंड सेमेस्टर में भी टोटल ट्वेंटी है। लेकिन इसमें इसने किसने फर्स्ट सेमेस्टर में बच्चे ने, अगर मैं ये ले लूँ, कितने अर्न करे, टेन अर्न करे, और सेकंड सेमेस्टर में कितने अर्न करे, एट अर्न करे, तो एट और टेन मिलकर टोटल कितने हो रहे हैं, एटीन हो रहे हैं। एटीन मिनिमम तो ट्वेंटी टू ही है इसमें, एक में देख लो इसमें कितने सेवन पॉइंट सेवनटीन पॉइंट फाइव और ट्वेंटी पॉइंट फाइव, तो इसके मिनिमम कितने सेवनटीन पॉइंट फाइव, तो इसने कितने क्रेडिट अर्न करे, एटीन, तो इसके एटीन हो गया, तो इसका मतलब ये प्रमोट हो गया। यहाँ भले से ही ट्वेंटी पॉइंट फाइव है लेकिन यहाँ पर सेवनटीन पॉइंट फाइव है ना, तो इससे ज़्यादा किसी एक पर्टिकुलर सेमेस्टर में जो कम क्रेडिट वाला है उसने हमें मिनिमम क्रेडिट चाहिए, लेकिन आपके तो दोनों में बाईस बाईस है, तो यहाँ पर कितने और एटीन, तो ये प्रमोट नहीं होगा, इसकी Year Back लग जाएगी। तो फिर करना क्या है यहाँ पर, मतलब अगर मैं बात करूँ दोनों में कितना है, twenty twenty, twenty two twenty two है, यहाँ पर भी मिनिमम इलेवन और यहाँ पर भी मिनिमम इलेवन चाहिए। अगर दोनों में इलेवन इलेवन आ जाते हैं, या सपोज करो यहाँ पर कितने आ रहे हैं, टेन आ रहे हैं, और यहाँ पर कितने आ गए, ट्वेल्व या थर्टीन आ गए, कुल मिलाकर बाईस या बाईस से ज़्यादा होने हैं। बस आपको क्रेडिट इतना ध्यान रखना है, Year Back नहीं लगेगी। I hope आपको ये सारी चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब Year Back वाली अब शायद कोई डाउट रहा होगा Year Back से रिलेटेड, ठीक है ना। देखो इसमें एक और एग्जाम्पल इन्होंने बताया, यही फिर से सेवनटीन पॉइंट फाइव वो अर्न कर रहा है फर्स्ट सेमेस्टर में, एटीन सेकंड सेमेस्टर में अर्न कर रहा है, और उसके जो क्रेडिट है वो सेवनटीन पॉइंट फाइव है या ट्वेंटी पॉइंट फाइव है फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर मिला के, तो मिनिमम कितने चाहिए उसे, सेवनटीन पॉइंट फाइव चाहिए। मतलब मिनिमम किसी जिस सेमेस्टर में मिनिमम है उतने एक सेमेस्टर क्रेडिट चाहिए हमें मिनिमम प्रमोट होने के लिए। तो ये आपका प्रमोशन हो गया यहाँ पर, यानी कि आप प्रमोट हो गए, अब कोई टेंशन नहीं है, पास हो गए आप। लिखा हुआ क्या आएगा, पीसीपी लिखा हुआ आएगा। अब लिखे हुए जो आते हैं रिजल्ट में वो भी चीज़ मैं बताऊंगा, ठीक है। carry over सिस्टम पूरा बता रखा है, री एडमिशन का भी इसी में बता रखा है, कोर्सेज के बारे में इसमें बता रखा है, नॉलेज के लिए जो भी है। तो ये जो ऑर्डिनेंस है इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। देखो ग्रेडिंग सिस्टम भी इन्होंने बता रखा है कि कितने परसेंट से ऊपर ग्रेड मिलता है, कितना ग्रेड पॉइंट टेन है, ए प्लस है, और मैक्सिमम कितना चाहिए यहाँ पर स्कोर आपका मैक्सिमम रेंज क्या है, नाइन्टी या नाइन्टी से ग्रेटर देन होनी चाहिए, ठीक है। ए कितना है, ए मिलेगा एक्सीलेंट है, कितने पर, नाइन ग्रेड पॉइंट पर। ये कब होगा हमारा, नाइन्टी से लेस देन, लेकिन कितने से ज़्यादा होना चाहिए, नाइन्टी से लेस देन है, लेकिन एट्टी से ग्रेटर होना चाहिए, क्योंकि एट्टी से लेकर सेवेंटी के बीच में आपको मिलेगा बी प्लस, यानी कि एट एट ग्रेड पॉइंट मिलेगा। आ, ये सी जी पी एस जी पी है, ग्रेड पॉइंट एट सेवन जो मैं बोल रहा हूँ, नाइन सेवन एट गुड यानी कि बी सेवन, अबव एवरेज सी यानी कि सिक्स चाहिएगा, एवरेज फाइव है यानी कि डी मिलेगा, पुअर कब मिलेगा फोर पर, ई पैंतालीस चालीस से पैंतालीस परसेंट के बीच में, और चालीस से कम परसेंट के बीच में तो आपकी बैक लगी जाती है, तो वो उसमें ग्रेड पॉइंट जीरो मिलेगा और फेल हो जाएगा वो स्टूडेंट उस सब्जेक्ट में, ठीक है।
क्लियर, या उस रिजल्ट में। तो सारी चीज़ें इसमें बता रखी हैं, पूरी चीज़ें देखो यहाँ पर दे रखा है, S G P A, Y S G P A semester के लिए हो गया, वाई जी पी ए ईयर के लिए हो गया, सी जी पी ए पूरा हो गया आपका जितना भी है ओवरऑल जो बनेगा, ठीक है, पूरे बीटेक का। क्लियर। अब आते हैं बाद में, इसमें आपको ये मैंने सारी चीज़ें बता दी। देखो कैलकुलेट करने का भी है, Y G P A year yearly जो हमारा ग्रेड पॉइंट है उसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला भी इसमें मेंशन है। इवन यहाँ पर सी जी पी ए का भी देखो, यहाँ पर ये रहा सी जी पी ए का भी फॉर्मूला मेंशन है, तो इन फॉर्मूले में वैल्यू पुट कीजिएगा और कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर पूरी टेबल वेबल इन्होंने सब कैलकुलेशन विद एग्जाम्पल भी समझा रखे हैं, तो इसको पढ़ लीजिएगा आप एक बार बहुत अच्छे से, ठीक है। अवार्ड ऑफ डिवीजन रैंक और मेडल जो है वो भी कैसे अवार्ड किए जाते हैं, इसमें ग्रेस पॉइंट ग्रेस मार्क्स वाला और मैं देख लेता हूँ, फिर उसके बाद इसमें नहीं है तो मैं अभी ओपन करके आपको दिखाता हूँ। अनफेयर मीन्स भी आपको यहाँ पर दे रखा है कि अनफेयर मीन्स हो जाता है तो क्या है, अवार्ड सेशनल मार्क्स पूरे सब कुछ मिलेगा इसमें, ठीक है। मैं इसी में देख लेता हूँ, इसी में है क्या एक बार, वरना ग्रेस पॉइंट का मैं डाउनलोड करके अभी आपको ग्रेस पॉइंट का और बता देता हूँ। Penalty instruction and penalties for use of unfair means, unfair means के लिए यहाँ पर सारी पेनल्टीज लिखी हुई हैं, क्या पेनल्टीज मिलेंगी इनको पढ़ लीजिएगा सारे स्टूडेंट। मैंने आपको बता दिया है कहाँ से आपको क्या चीज़ मिलेगी इसी वीडियो में, ठीक है। I think इसमें ग्रेस पॉइंट का नहीं है, तो चलिए मैं आपको ग्रेस पॉइंट का और बताता हूँ। ग्रेस पॉइंट का भी मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर दे रहा हूँ एक बार, ठीक है। ये मेन पॉइंट थे, ये जैसे क्लियर हो जाएंगे ना आपके। चलिए ये ग्रेस पॉइंट का भी ओपन हो गया है, ठीक है। अब ये देखो क्या है, grace marks rules for CBCS system introduce from academic year 2016-17, 16-17 का है। चलिए आगे चलते हैं, और लेटेस्ट कौन सा है, 18-19 है। इसमें बीटेक है क्या? हाँ इसमें बीटेक है। 18-19 से और कुछ है क्या ऊपर? 18-19 से ऊपर जब हम चलेंगे तो फिर क्या है, 19-20 है। 19-20 में लेकिन बी फार्मा और एम फार्मा है, तो हमारा बीटेक इसमें नहीं है। फिर और आगे चलेंगे तो आगे हमारे कोई और ग्रेस पॉइंट की टेबल यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, ठीक है। देख लेते हैं लास्ट तक और कोई नहीं है, तो हमारे लिए कौन सा वाला है, हमारे लिए ग्रेस पॉइंट वाला ये वाला है, और इसी को हम देखेंगे। इसके बाद कोई लेटेस्ट अभी तक आया नहीं है। Student admitted under choice based credit system from session 2018-19, यानी कि BTech 4 year, MBA 2 year, MBA 5 year, ठीक है। अब इसमें कितना मिलता है देख लीजिएगा, आपको ग्रेस कितना मिलता है यहाँ पर, ग्रेस का देख लीजिएगा, a maximum of 10 grace marks, कितने मिलते हैं, 10 grace marks per year could be awarded. एक साल में केवल 10 नंबर ही ग्रेस के मिल सकते हैं। In each year of study in theory, यानी कि जैसे 4 साल हैं तो चारों साल में अलग अलग 10-10 नंबर आप ग्रेस के ले सकते हैं, चाहे वो थ्योरी हो चाहे वो प्रैक्टिकल, दोनों में मिल जाता है ग्रेस। ये नहीं कि इंटरनल में, चाहे वो इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल, मतलब कोई सा भी हो, इंटरनल बैक हो उसमें भी, एक्सटर्नल हो उसमें भी, थ्योरी हो उसमें भी, एक्सटर्नल हो उसमें भी, प्रैक्टिकल जो हो या जो भी है, ठीक है, थ्योरी हो या प्रैक्टिकल, सब में आपको मिल सकता है 10 मार्क्स का, provided that his her SGPA must be equal to or greater than the minimum passing criteria as laid down in the university ordinance. तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब इसमें क्या कह रहा है, लेकिन such student shall be awarded a grade, such student shall be awarded a grade E, यानी कि जिन स्टूडेंट्स को ई ग्रेड या ई हैश, मतलब उन स्टूडेंट को क्या अवार्ड किया जाता है, ई हैश टैग लगा दिया जाता है ग्रेस वाले में। मतलब जो ग्रेड मिलेगा ना उनको क्या मिलेगा यहाँ पर, ई हैश, ई बना के मतलब इस तरीके से, और हैश टैग बना दिया जाता है, स्टार बना देते हैं या हैश बना देते हैं, ठीक है। और जो will be मतलब लिखा हुआ है which will be deemed equivalent to the grade E, जो ई के इक्विवेलेंट ही होगा, लेकिन उससे क्लियर हो जाएगा कि वहां पर हमारा क्या है, वहां पर ग्रेस मार्क्स मिले हुए हैं। तो ये ग्रेस ग्रेस को लेके है, तो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में मिनिमम दस मार्क्स का आपको क्या मिल सकता है, ग्रेस मिल, मैक्सिमम टेन मार्क्स का ग्रेस मिल सकता है, चाहे वो थ्योरी हो, चाहे वो प्रैक्टिकल हो, चाहे वो इंटरनल हो, चाहे वो एक्सटर्नल हो। दोनों डाउट विद प्रूफ क्लियर हो गए हैं, कोई डाउट नहीं है अब किसी स्टूडेंट के पास। अब हम चलते हैं अगले जो डाउट्स थे हमारे उनको हम बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब देखो हमने यहाँ पर ये बातें तो कर ली, अब हम Year Back हमारा क्लियर हो गया, कब लगेगी या नहीं लगेगी, ग्रेस मार्क्स हमारा क्लियर हो गया, कब मिलेंगे कब नहीं मिलेंगे, कितने मिलेंगे। अब मैं बताता हूँ ग्रेस मार्क्स जब ये बैक पे आऊंगा ना तब बताऊंगा आपको बैक देनी है ग्रेस मार्क्स लेने। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास आ रहा है हैशटैग बना हुआ रिजल्ट में, या बहुत सारे स्टूडेंट्स का आ रहा है absent, हमने पेपर दिया है लेकिन absent आ रहा है। तो दोनों ही केस में आपको दिखा रहा होगा क्या, दोनों ही केस में आपको दिखा रहा होगा रिजल्ट इनकम्प्लीट, रिजल्ट को दिखा रहा होगा इनकम्प्लीट, यानी कि रिजल्ट कंप्लीट नहीं आएगा। तो करना क्या है, ten to fifteen days wait करना है। कितने दिन वेट करना है, टेन टू फिफ्टीन डेज। अगर हैशटैग आ रहा है तो भी और absent आ रहा है तो भी, दोनों ही केस में आपको ten to fifteen days wait करना है। टेन टू फिफ्टीन डेज नहीं हुआ अपडेट, दस से पंद्रह दिन में आपका रिजल्ट अपडेट हो जाएगा, हैशटैग हट के कुछ ना कुछ मार्क्स आ जाएंगे और absent जिसकी लग गई है उसके हट के मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। जो absent ही होगा उसके तो फिर absent ही रहना है, लेकिन जिस absent नहीं होगा फिर भी absent आ रही होगी तो ten to fifteen days wait करना है। वेट खत्म, नहीं हटी दोनों चीजें, रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ, हो गया अपडेट तो वेल एंड गुड है, नहीं हुआ तो करना क्या है, कॉलेज जाना है अपने, कॉलेज जाएंगे, कॉलेज जाके आप क्या करेंगे, एक लेटर बनवाएंगे, लेटर बनवाएंगे अपना जो भी अथॉरिटी होगी वहाँ पर, मेनली रजिस्ट्रार ऑफिस से लेटर बनता है, लेटर बनवाएंगे कि सर रिजल्ट लेके जाएंगे, रिजल्ट में दिखाना कि सर मैंने ये पेपर दिया है, मेरे यहाँ absent है, मेरे इस पेपर में यहाँ पर हैशटैग बना हुआ आ रहा है। एक लेटर बना के देंगे, वो लेटर किस कॉलेज के नाम पर होगा, वो लेटर उस कॉलेज के नाम पर होगा जहां पर आपने अपना एग्जाम दिया, जहां पर आपका एग्जाम सेंटर होगा, और वो किसके रिगार्डिंग होगा, वहां से आपके उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की अटेंडेंस शीट निकलवाने के लिए। अगर सभी सब्जेक्ट में बैक है तो सभी सब्जेक्ट की अटेंडेंस शीट आप वो लेटर बनवाएंगे कॉलेज से अपने, और उस कॉलेज में जाएंगे जिस कॉलेज में आपने एग्जाम दिए हैं, जहां एग्जाम सेंटर था आपका, वहां वो लेटर देंगे, तो वो लेटर देख के आपको वो क्या निकाल के देंगे, आपकी अटेंडेंस शीट, उन पर्टिकुलर पेपर्स की अटेंडेंस शीट आपको निकाल के दे देंगे अगर आपने पेपर दिए हैं तो। दोनों ही केस में। अब आपने अटेंडेंस शीट ले ली, आपके पास अटेंडेंस शीट मिल गई, आप उसमें प्रेजेंट हैं, आप लेके उसको कॉलेज आएंगे अपने और एक एप्लीकेशन लिखेंगे डायरेक्टर सर के नाम पे, अपने कॉलेज के जो भी हायर अथॉरिटीज होंगी उनके नाम पर आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे।
उसमें मेंशन करेंगे अपने रिजल्ट के जो भी प्रॉब्लम है उसको मेंशन करेंगे। प्रॉब्लम को मेंशन करने के बाद आप अपने उस पर्टिकुलर रिजल्ट का प्रिंट, साथ में वो अटेंडेंस शीट जो आप उस कॉलेज से लेके आए हैं जहाँ पर एग्जाम सेंटर था, और वो एप्लीकेशन, तीनों चीज़ें अपने रजिस्ट्रार ऑफिस में सबमिट कर देंगे। जैसे ही वहाँ पर आप सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद वो कॉलेज, आपका जो कॉलेज है, जो आपके कॉलेज की अथॉरिटीज़ हैं, वो उस लेटर को, उस प्रॉब्लम को फॉरवर्ड करेंगे यूनिवर्सिटी, और यूनिवर्सिटी जब वो फॉरवर्ड करेंगे तो वहाँ पर जाकर फिर तब आपका रिजल्ट अपडेट होगा, और उसमें भी लगभग एक महीना तक भी लग जाता है। तो टेंशन कुछ नहीं लेनी है, इस प्रोसेस को अप्लाई कीजिएगा। अभी फिलहाल ten to fifteen days wait कीजिएगा, वरना फिर इस प्रोसेस को वहाँ पर अप्लाई कीजिएगा, जो मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। अब आपको इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कॉलेज आपके फुल सपोर्ट करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप फॉरवर्ड करेंगे, कॉलेज आपको दे देगा सारा लेटर वेटर, और कॉलेज फिर आगे भी फॉरवर्ड करेगा और रिजल्ट अपडेट हो जाता है। ऐसे बहुत केसेस में होता है, टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल, ठीक है। अब बात कर लेता हूँ ufm की। अच्छा हाँ, मैं एक इसमें पॉइंट भूल गया हूँ, इसमें एक पॉइंट और लिख लेता हूँ मैं। हाँ, वो रॉन्ग रोल नंबर या wrong date of birth, wrong roll number और नाइन्थ है wrong date of birth. Result open करने में ये आ रहा है डेट ऑफ बर्थ। ये दोनों पॉइंट भी मैं लूंगा, ये भूल गया था, मुझे याद आ गए, ये भी अच्छी बात है। ufm, ufm में क्या था, अनफेयर मीन्स हमें पता है कि हमारी ufm लगी थी या नहीं लगी थी। ये एक वीडियो मैंने सर्कुलर भेजा था यूनिवर्सिटी ने, एक वीडियो बना के मैंने दिया था और आपने देखा होगा यूनिवर्सिटी ने पहले ही भेज दिया था सर्कुलर की बेटा जिनकी लग गई है ufm, वो एक मेल आईडी दी थी उन्होंने A K T U U F M dot at the rate Gmail dot dot com करके थी, उसको मैं पिन कर दूंगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उस मेल आईडी को मिल जाएगी वहाँ से। वो मेल आईडी पर मेल कर मेल करने के लिए बोला था उन्होंने, अपना जो भी फीडबैक देना था आपको वो देना था वहाँ पे, अपोलॉजी लेटर एक तरह से लिखना था वहाँ पर, क्षमा याचना करनी थी वहाँ पर। तो जिन स्टूडेंट ने कर दी होगी उनका रिजल्ट कुछ दिन बाद अपडेट हो जाएगा, लेकिन जिसने नहीं करी थी, अभी भी बैठे होंगे ना कुछ आलसी, तो जिन्होंने नहीं करी हो वो अभी भी फॉरवर्ड कर दे अपनी एप्लीकेशन वहाँ पर उस मेल पर, और एक ही बार में करना है, बार बार नहीं करेंगे, सारी चीज़ें एक ही बार में लिखेंगे, उन्होंने साफ साफ क्लियरली मेंशन किया था। उसके बाद 10 से 15 दिन वेट करना, नहीं क्लियर होती है ufm, वैसे तो क्लियर हो जाएगी यूनिवर्सिटी से, तब से आपको मेल आएगा, उस मेल पर चेक करते रहिएगा, उस मेल पर मेल आएगा। वो क्या करेंगे, या तो वीडियो कॉल के माध्यम से, या हो सकता है कि यूनिवर्सिटी भी ना बुला लें आपको, ये भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी दोनों तरह की है, वीडियो कॉल के माध्यम से, कॉल के माध्यम से, या वहीं पर फिजिकली बुला लें आपको। एक मीटिंग अरेंज होगी, मीटिंग में आपसे पूछा जाएगा, वहाँ पर आपको जो भी है बोलना है, बताना है, जिस तरह से भी आप बताएंगे, माफ़ी मांगनी है, जो भी जैसे भी करना है कि गलती हमारी नहीं थी, मतलब अपनी गलती माननी नहीं है एक तरीके से, ये है थोड़ा सा, ठीक है। तो फिर उसके बाद वो क्या करेंगे, रिजल्ट अपडेट कर देंगे, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आपकी बैक आ सकती है, अदरवाइज बाकी सब्जेक्ट जो सही है वो एज it is सही के सही आएंगे।
और ufm मैंने बताया था कि पता क्यों नहीं था, पता चल गया होगा आपको, क्यों नहीं पता, पता कैसे चलना, तरीका क्या बताया था मैंने। अगर आप कॉपी पकड़ी गई है, दूसरी कॉपी आपने ली है, दूसरी कॉपी आपने मिली है आपको एग्जाम सेंटर पर, तो ufm डेफिनेटली लगी लगनी थी। दूसरी चीज़ मैंने क्या बताई थी, अगर आपने कहीं पर लिख दिया है ना मोबाइल नंबर, तो वहाँ पर भी मोबाइल नंबर भी नहीं लिखना था, वहाँ पर नेम भी नहीं लिखना था, कॉपी पर स्कैन होती है कॉपी डिजिटली, अब ufm लग जाएगी, आगे मत करना ऐसा, ठीक है। अब है बैक वाले स्टूडेंट जिनकी बैक आ गई है, कॉपी रीचेक कराना चाहते हैं, तो बेटा मैं आपको बता देता हूँ, कॉपी रीचेक होने से पहले कॉपी मंगवाई जाती है। कॉपी रीचेक होने से पहले जिस सब्जेक्ट में बैक है, अब कॉपी मंगवानी किसकी है, हमने पेपर दिया था, हमारा पेपर बहुत अच्छा हुआ, क्योंकि देखो हमें कभी कभी ये लगता है जो न्यूमेरिकल एग्जाम हमारा होता है कि हम बहुत अच्छा करके आए, लेकिन हम छोटी छोटी ऐसी मिस्टेक कर देते हैं जो हमें भी नहीं पता होती, और हमें लगता है कि हमने अच्छा किया था लेकिन रिजल्ट फिर भी हमारा ख़राब आ गया, ठीक है। लेकिन फिर भी इस केस में आपको लगता है कि कॉपी आपने अच्छे से लिखी थी, अच्छा किया था, तो आप कॉपी जरूर मंगवा लीजिएगा एक बार। कॉपी मंगवाने के थ्री हंड्रेड रुपीज़ लगते हैं। अब वो कब मंगवानी है, कैसे मंगवानी है, कुछ दिन वेट करो, दस से पंद्रह दिन वेट करो, मैक्सिमम पंद्रह दिन के अंदर अंदर यूनिवर्सिटी की तरफ से हो सकता है कल ही आ जाए, एक सर्कुलर आने वाला है, सर्कुलर आएगा कॉपी मंगवाने का। मैं वीडियो बनाऊंगा, वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा जैसे ही सर्कुलर आएगा, उसमें पूरा प्रोसेस होता है, पूरे प्रोसेस में मतलब आपका अपना ए के टी पर जो पोर्टल होता है स्टूडेंट लॉगिन का, उसमें पूरा आता है, पूरी डिटेल आपको वहाँ पर मेंशन होगी उस सर्कुलर में, मैं सारी चीज़ें बता दूंगा। तो वहाँ पर आप क्लिक करके थ्री हंड्रेड रुपीज़ पे करके अपनी कॉपी मंगवा सकते हैं। कॉपी फिर जब आपने कर दिया प्रोसेस, पेमेंट कर दिया थ्री हंड्रेड रुपीज़, तो उसके बाद एक से दो दिन लगता है कॉपी आने पर। कहीं होपलेस मत हो जाना कि हमने पेमेंट कर दिया, हमारी कॉपी तो आई नहीं सर। कॉपी भी उसी पोर्टल पे वहीं पर ही आएगी, कॉपी का एक लिंक आ जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे कॉपी ओपन हो जाएगी। कॉपी पूरी चेक कर लीजिएगा, फिर उसके बाद आप खुद ही समझ जाएंगे कि आपको रीचेकिंग करानी है या नहीं करानी है। अगर आपने कॉपी चेक कर ली और आपको लग रहा है कि नहीं मेरे यहाँ मार्क्स गलत हैं, मतलब कम दिए हैं, यहाँ ज़्यादा मिलने थे, अपने रेस्पेक्टेड टीचर्स से आप चेक करा सकते हैं जिनसे आप पढ़े हैं वो सब्जेक्ट, अगर आपको थोड़ा सा डाउट होता है तो ठीक है, लगता है कि हाँ ठीक है नहीं बढ़ सकते हैं नंबर, तो फिर आप कॉपी रीचेकिंग के लिए फिर से एक सर्कुलर होगा वहाँ पर, मतलब उसी सर्कुलर में मेंशन होगा कि फिर उसके बाद आप इस डेट तक कॉपी रीचेक करा सकते हैं। डेट मेंशन होती है, उस डेट में ही करना है सारा उस सर्कुलर में। मैं सर्कुलर अपना नोटिफिकेशन बेल जो है ना, बेल ऑन कर लो इसमें सब्सक्राइब करके चैनल को, जैसे ही आएगा ना मैं वीडियो भेजूंगा तो बेल आइकन प्रेस कर रखा होगा ना तो नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो तब आप रीचेकिंग कराएंगे तो रीचेकिंग का फिर से अलग से पेमेंट करना होता है, अप्रॉक्सीमेट टू थाउजेंड होता है, लगभग दो हज़ार, पच्चीस सौ तक भी चला जाता है और अट्ठारह सौ के भी आसपास रहता है, वो डिपेंड करेगा सर्कुलर के ऊपर ही कितना वो इस बार ले रहे हैं, ठीक है। तो आप फिर जब वो पेमेंट कर देंगे तो उसके बाद आपकी कॉपी रीचेक होगी, लगभग वन मंथ के अंदर फिर आपका रिजल्ट अपडेट होकर रिजल्ट आ जाएगा, फिर से रीचेक होकर, ठीक है। रीचेकिंग में कभी कभी मार्क्स घट भी जाते हैं, तो इसलिए कॉपी जब मंगवा लें तो उसे अच्छी तरह से प्रॉपरली चेक करा लें, वेट करें टेन टू फिफ्टीन डेज, जल्दीबाजी ना करें कुछ भी। अभी रिजल्ट आ गया ना, होल्ड कर दें अब इस सब चीज़ों को। ufm लग गई है, मतलब ये वाला जो प्रोसेस है सब में, ये वाले जो यहाँ से लेके यहाँ तक के जो प्रोसेस है ना, टू से लेके फाइव तक, इनमें वेट करें, थोड़ा सा टेंशन मत लें बिल्कुल भी, ठीक है। Ten to fifteen days wait करें, तब तक कुछ प्रोसेस नहीं होता, कुछ अपडेट नहीं होता, तब आवश्यक कार्रवाई करनी है तुम्हें जो मैंने बताई है इन सारे पॉइंट्स में, ठीक है, क्लियर। अब इसके बाद Carry over result, carry over result अभी नहीं आया, carry over result लेट आता है थोड़ा सा, अब इसमें टाइम लगेगा। सेकंड ईयर का रिजल्ट आने वाला है अभी हाल में, सेकंड ईयर के रिजल्ट के बाद देन उसके बाद carry over रिजल्ट आएंगे। तो carry over result में अभी टाइम लगेगा, लगभग टेन डेज भी लग सकते हैं, ठीक है। रॉन्ग रोल नंबर बहुत सारे स्टूडेंट्स का आ रहा है, सर रॉन्ग रोल नंबर आ रहा है, हम जब चेक कर रहे हैं, पहला केस। दूसरा case sir wrong date of birth आ रही है, ऐसे केस भी आए हैं कि हमने जब अपना रोल नंबर डाला उसमें वन व्यू पे, एक वन व्यू पे, तो रोल नंबर बाद जब डेट ऑफ बर्थ डालते हैं तो रॉन्ग डेट ऑफ बर्थ बता रहा है। तो पहले मैं डेट ऑफ बर्थ वालों के लिए बता दूं, तो बेटा आप कॉलेज आइएगा, रजिस्ट्रार ऑफिस में बात कीजिएगा कि जब आपका एनरोलमेंट किया गया है तो वहां पर क्या डेट ऑफ बर्थ डाली गई है। बाई मिस्टेक हो सकता है आपके टीचर से, या बाई मिस्टेक हो सकता है कि आपसे गलत बता दी गई हो डेट ऑफ बर्थ, और जिस डेट ऑफ बर्थ, जो डेट ऑफ बर्थ आपके एनरोलमेंट में डली है उसी डेट ऑफ बर्थ से ओपन होगा। तो हो सकता है कि आप जो डेट ऑफ बर्थ टाइप कर रहे हैं और जो एनरोलमेंट में आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो दोनों डिफरेंट हो। तो एक बार कॉलेज जाइएगा, अगर आप प्रॉपर डेट ऑफ बर्थ डाल रहे हैं नहीं ओपन हो रहा तो आप कॉलेज जाइएगा, वहाँ से रजिस्ट्रार ऑफिस में पता कीजिएगा कि डेट ऑफ बर्थ क्या उन्होंने एनरोलमेंट में डाली है, तो वो उस डेट ऑफ बर्थ को डालिएगा, आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा, टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल भी। और फिर बाद में उनसे बोल के वहाँ से अपना एप्लीकेशन देके उसमें करेक्ट भी करा लीजिएगा अपनी डेट ऑफ बर्थ को अपने एनरोलमेंट में भी। अब रॉन्ग रोल नंबर वाले सुने, रॉन्ग रोल नंबर उनका आ रहा है जिनका एनरोलमेंट ही नहीं हुआ अभी। अब वो क्यों नहीं हुआ? कभी कभी क्या होता है स्टूडेंट्स से कॉलेज वाले डॉक्यूमेंट्स की डिमांड करते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स सोचते हैं पता नहीं ये हमारे डॉक्यूमेंट क्यों ले रहे हैं, क्या करेंगे हमारे डॉक्यूमेंट्स का, हमें नहीं देंगे, पता चला चार साल के लिए रख लिए। तो मैक्सिमम स्टूडेंट के दिमाग में क्वेश्चन होता है कि पता चला चार साल के लिए रख लिए। बेटा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की नीड होती है कॉलेज में, एनरोलमेंट के टाइम पर ज़रूर नीड होती है। तो अगर आपका अगर कोई भी डॉक्यूमेंट अगर रह गया होगा इनकम्प्लीट, तो उसकी वजह से आपका एनरोलमेंट रुक जाता है, और एनरोलमेंट रुकने की वजह से आपका रोल नंबर ही नहीं बना, तो वो रोल नंबर आपका रॉन्ग रोल नंबर वहां पर बताएगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, आपको भी कॉलेज जाना है, उनसे पता करना है कि एनरोलमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर हो गया है तो भी रॉन्ग रोल नंबर बता रहा है तो एप्लीकेशन लगा के वहाँ पर आपको अभी एप्लीकेशन लगानी है, देन वो यूनिवर्सिटी फॉरवर्ड करेंगे। और अगर एनरोलमेंट नहीं हुआ तो वो किस वजह से नहीं हुआ वो रीज़न पूछेंगे। आप जो डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट होगा उस डॉक्यूमेंट को पूरा करेंगे, अपना एनरोलमेंट जल्द से जल्द पूरा कराएंगे। जैसे एनरोलमेंट होगा, ये तो सर्कुलर भी दिया है ना एनरोलमेंट से रिलेटेड, तो जैसे एनरोलमेंट आपका होगा वैसे ही आपको आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। क्लियर? ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए यहाँ से यहाँ तक के, किसी के दिमाग में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब बैक तो आ गई है सर, अब करें क्या? देखो नेक्स्ट सेमेस्टर की एग्जाम डेट में बार बार बोलता हुआ आ रहा हूँ, हर बार बोल रहा हूँ और आज भी बोल रहा हूँ, अगस्त फर्स्ट वीक। देखो मैंने क्या बोला है, एक मंथ पहले आपकी डेट शीट आ जाती है और आज सत्ताईस तारीख हो गई, अभी तक डेट शीट नहीं आई। सत्ताईस तारीख होगी, डेट शीट नहीं आई ना। एक मंथ अप्रोक्सीमेट एक मंथ पहले डेट शीट आ जाती है। अगस्त के फर्स्ट वीक में आपके एग्जाम जा रहे हैं, टेंशन ना लें, अगस्त के फर्स्ट वीक में स्टार्ट होंगे, एक महीना पूरा है आपके पास, पढ़ लीजिए। स्ट्रेटेजी क्या है, क्या पढ़ें अब हम, कैसे पढ़ें, आपको करना क्या है, जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, मैं तो देखो अपने चैनल के अकॉर्डिंग बताऊंगा, आप जिस कॉलेज में पढ़ते हैं अगर वहां पर अच्छे से पढ़ना है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं अपने चैनल के अकॉर्डिंग बताऊंगा जो स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं वो किस तरह से अपना स्कोर बहुत अच्छा करेंगे। देखो बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है हमारे यहाँ पर, जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं बहुत अच्छे से स्कोर भी करें हैं स्टूडेंट ने। तो अब हम स्ट्रेटेजी, हम अपनी स्ट्रेटेजी क्या बना रहे हैं कि उन्हें और अच्छा स्कोर करा सकें। तो जितने भी वीडियो लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, आप सारे वीडियो लेक्चर्स अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे स्टार्टिंग में, तो उसके बाद देखेंगे आप क्या वन शूट वीडियो। ऐसा नहीं कि वन शूट वीडियो के वेट में आप बैठे हैं कि पीयूटी देने हैं, सर हमें वन शूट वीडियो भेज दीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट की डिमांड आ रही है कि सर वन शूट प्रोवाइड करा दीजिए, पीयूटी देने हैं। बेटा वन शूट से नहीं भला होने वाला। अगर फिर से वही six C G P S G P A चाहिए, सेवन एस जी पी ए चाहिए तो वन शूट ले लीजिए, हो सकता है एक आध बैग भी लग जाएगी। वन शूट रिवीजन होता है, उसके लिए आपको करना क्या है, पहले ऑल वीडियो लेक्चर्स ध्यान से पढ़ने हैं, उसके बाद आपको वन शूट वीडियोस देखने हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के, उसके बाद हम आपको मॉडल पेपर प्रोवाइड कराएंगे, वो मॉडल पेपर भी आपको वहाँ पर पढ़ने हैं, अच्छे से देखने हैं। उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मिनिमम टू तो हम सोच रहे हैं, एक तो हंड्रेड परसेंट कराएंगे कराएंगे, बल्कि दो या दो से ज़्यादा ही कराने की कोशिश करेंगे, और हो सकता है इन दोनों को मर्ज कर दें एक साथ, one shoot plus P V P Y Q एक साथ ले लें, यानी वन शूट में ही ऐसे क्वेश्चन ले लें जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद ये सारी चीज़ें आप जब कर लेंगे तो आप देखेंगे आपके अंदर खुद ही कॉन्फिडेंस लेवल बूस्टअप हो जाएगा और आप बहुत अच्छा स्कोर कर, कर, करके आएंगे एग्जाम में, ये मेरी गारंटी है। स्टूडेंट डिमांड कर रहे हैं नोट्स की, नोट्स आपको रेगुलर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं वीडियो लेक्चर्स के, जो रह जाते हैं डिले हो जाते हैं तो वो किसी ना किसी वजह से डिले होते हैं, लेकिन वो संडे तक आपको प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, ठीक है। जो रह गए हैं वो भी प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। वन शूट के नोट्स की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है स्टूडेंट्स की, नोट्स की डिमांड आ रही है कि सर बस नोट्स नोट्स दे दीजिए, कि बेटा इन नोट्स से केवल काम नहीं चलने वाला जब तक ये चीज़ें नहीं करेंगे आप। तो वन शूट लेक्चर के जो नोट्स हैं वो भी जब वन शूट वीडियो देखेंगे तभी all lectures video, all video या ऑल वीडियो लेक्चर्स के नोट जो हैं वो तभी काम आएंगे जब आप क्या देखें, वीडियो लेक्चर्स देखें, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन आता है कि सर ऐप हमने परचेस कर लिया है, हमने वीडियो देख रहे हैं, जो नोट्स हैं जो नोट्स हैं वो डाउनलोड नहीं हो रहा है। बेटा वो डाउनलोड का ऑप्शन मैंने ही रोक रखा, डाउनलोड का ऑप्शन मैं नहीं दूंगा। मैं इसलिए नहीं दूंगा बेटा क्योंकि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा चीज़ें क्या हो जाती हैं फिर शेयर हो जाती हैं इधर उधर, बहुत ज़्यादा वायरल हो जाती हैं, स्टूडेंट आपस में इतनी शेयरिंग कर लेते हैं बहुत ज़्यादा। कुछ होते हैं इस टाइप के स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा शेयर कर देते हैं, वो चीज़ें शेयर ना हो ऐसे ही, तो इसलिए वो चीज़ें बस आए हैं, आप देख सकते हैं सारे नोट्स को वहाँ पर अच्छे से। तो इन सभी चीज़ों को, इस स्ट्रेटेजी को फुलफिल करने के लिए आपको करना क्या है, डाउनलोड द ऐप नाउ. कौन सा ऐप डाउनलोड करना है, EduRudram Success Classes. तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपके सारे डाउट्स लिए, मुझे जहाँ तक लगता है मैंने सारे डाउट्स कवर कर लिए हैं, कोई डाउट नहीं छोड़ा। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। टेंशन नहीं लेनी है बेटा, मैं बार बार बोल रहा हूँ टेंशन मतलब टेंशन ले क्यों रहे हो तो मेरी समझ में बात नहीं आती। टेंशन से बढ़िया है, अब देखो बैग आ गई ना, अब तो एक एक हज़ार रुपये दोगे ना, बैग को देने के एक एक हज़ार रुपये लगते हैं, ठीक है। आ, अब मैं ये कह रहा था, मैंने ये बोला था कि एक चीज़ और रहेगी, ग्रेस मार्क्स या बैक दें। बेटा ऑप्शन बैक का ज़्यादा बेटर होता है, ग्रेस मार्क्स के कंपैरिजन में ऑप्शन जो होता है ना वो बैक का ज़्यादा बेटर होता है। क्यों? ग्रेस मार्क्स में आप कितने लेंगे, ट्वेंटी वन है ना, तो बस वो ट्वेंटी वन तक ही आपको पहुंचाएंगे।
तो आपकी जो परसेंटेज है उतनी की उतनी ही रह जाएगी जितनी बनी हुई है, ग्रेडिंग सिस्टम उतना ही रह जाएगा, क्रेडिट उतने रह जाएंगे। लेकिन अगर आप बैक देते हैं तो आप जो ई ई ग्रेड मिल रहा है उससे आप बी पर भी आ सकते हैं, सी पर भी आ सकते हैं, डी पर भी, और परसेंटेज भी इंक्रीज हो सकती है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, बैक पेपर देने से, और ग्रेस पेपर से ये चीज़ें नहीं हो सकती, ठीक है। तो मेरी राय तो बैक पेपर देने से होंगी, क्योंकि स्टार तो दोनों पर ही आना है, बैक पेपर पर भी आएगा, बैक पेपर अगर देंगे क्लियर करेंगे तो भी, और ग्रेस मार्क्स से आएगा तो भी स्टार या हैश बना हुआ जरूर आएगा। ग्रेस मार्क्स अगर आता है तो आपका रिजल्ट लिखा हुआ आएगा पी डब्ल्यू जी, यानी कि पास विद ग्रेस। आप विद बैक पास हुए हैं, अभी प्रमोट हुए हैं, तो प्रमोट में आता है लिखा हुआ पीसीपी। ये जब आएगा जब ईयर कंप्लीट हो जाएगा, पास विद कैरी पेपर, यानी कि प्रमोट हो जाएंगे सेकंड ईयर में, पीसीपी लिखा हुआ आएगा। और एक करके आता है सीपी कैरी पेपर, इसके ब्रैकेट में आपके नंबर्स लिखे होते हैं, जीरो यानी कि कोई carry over पेपर नहीं है, वन है तो यानी कि वन बैक है, टू है तो टू बैक है, थ्री है तो थ्री बैक है, इस तरह से होता है। एक रिजल्ट में आपका आता है लिखा हुआ पास, तो जो बिल्कुल क्लियर पास है, जिन जिसने ना तो ग्रेस लिया है ना ही उसकी कोई बैक है, तो उसके पे पास आएगा जब ईयर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें बता दी मैंने, और कुछ तो नहीं रहा। अगर कुछ रह गया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो चलिए सारे डाउट्स क्लियर होंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, सभी स्टूडेंट तक पहुंचा दीजिएगा, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू.